नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की Inside Story के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। बस एक हां के इंतजार में रात यूं ही गुजर जाएगी, अब तो बस उलझन है साथ मेरे, नींद कहां आएगी। सुबह की किरण न जाने कौन सा संदेश लाएगी, रिमझिम सी गुनगुनाएगी या प्यास अधूरी रह जाएगी। जी हां, बस इसी हां और ना के चक्कर में sachin pilot अटके हुए हैं अपनी राजनीतिक दिशा तय करने के लिए। यूं तो sachin pilot के हाथ बिल्कुल खुले हैं, क्योंकि अभी उनके मुट्ठी में या उनके पास कुछ नहीं है राजनीतिक तौर पर, न सरकार में कोई पद, न संगठन में कोई पद, तो हाथ बिल्कुल खाली हैं और हाथ sachin pilot ने खोल दिए हैं। विकल्प बहुत हैं जिन पर लगातार चर्चा हो रही है कि आखिर sachin pilot क्या करने वाले हैं। लेकिन इसी हां और ना के चक्कर में sachin pilot अब इस तरह से बैटिंग कर रहे हैं कि या तो वो हिट विकेट हो जाए या वो चाहते हैं कि कोई विकेट कीपर उन्हें स्टंप आउट कर दे। ऐसा हम किस लिए इसलिए कह रहे हैं क्योंकि sachin pilot ने जिस तरह से भ्रष्टाचार पर अटैकिंग मोड में राज्य सरकार को घेरा और असर गहलोत सरकार पर हुआ, उसके बाद से सब कुछ शांत दिखा, कार्रवाई की बात चल रही थी, कार्रवाई नहीं हुई। फिर एक बार sachin pilot ने वही आक्रामक तेवर भ्रष्टाचार के मुद्दे पर अपना लिया। बीते दिन उन्होंने फिर से वही बात दोहराई कि जो मैंने अनशन किया भ्रष्टाचार के विरुद्ध, वो एंटी पार्टी एक्टिविटी नहीं है और राज्य सरकार में जो भ्रष्टाचार हुए हैं उसकी बात करना किसी तरह से भी पार्टी विरोधी गतिविधि के दायरे में नहीं आता। sachin pilot ने यह भी कह दिया कि 25 सितंबर को जो आलाकमान की नाफरमानी हुई थी उस पर भी अभी कार्रवाई पेंडिंग है, यानी आलाकमान तक संदेश फिर से पहुंचा दिया कि उस पर कार्रवाई करिए। यानी ये मुद्दे हैं तमाम जो sachin pilot चाहते हैं कि वो अब आक्रामक रूप से उठाएं और उस पर बात हो, भ्रष्टाचार की बात हो। आप देखिए, sachin pilot ने कल ये बात तब कही जब आज गहलोत सरकार महंगाई राहत कैंप के जरिए जनता के बीच जा रही है। आज से इसकी शुरुआत औपचारिक तौर पर हो गई और 10 बड़ी योजनाओं के लाभ आम जनता तक या पात्र लोगों तक कैसे पहुंचे, यह सुनिश्चित करने की कवायद गहलोत सरकार कर रही है। लेकिन उस कवायद से जो नैरेटिव क्रिएट होना था या जो नैरेटिव सेट होना था, sachin Pilot का यह रुख कहीं ना कहीं उस नैरेटिव को भी बनने से पहले ही कहीं बिगाड़ न दे। और राजस्थान में या यूं कहें कि राजस्थान में, राजस्थान की राजनीति में भ्रष्टाचार का मुद्दा जोर शोर से या हावी होकर न बोलने लगे। इससे कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी, गहलोत सरकार की तो मुश्किलें बढ़ेंगी ही, बीजेपी के लिए भी स्थिति काफी अनकंफर्टेबल हो जाएगी। और शायद यही वजह है कि sachin Pilot को किसी कार्रवाई का डर नहीं है, उनका रवैया आक्रामक है। जो लाइन उन्होंने तय की अपने लिए आगे बढ़ने की, उस लाइन पर वो मजबूती के साथ आगे बढ़ते दिखाई भी दे रहे हैं। अब अगर कार्रवाई का डर होता तो आला कमान या यूं कहें कि जिस तरह से रंधावा साहब ने कार्रवाई की बात कही थी, उसके बाद शांत जरूर sachin Pilot नजर आते। और मैंने कहा कि sachin Pilot क्या वाकई ऐसा चाहते हैं क्या कि वो जिस इस तरह से अब बैटिंग करें इस राजनीतिक पिच पर, राजस्थान की राजनीतिक पिच पर, कि वो हिट विकेट हो जाए, या फिर कांग्रेस या यूं कहें कि विकेटों के पीछे खड़ा कांग्रेस आला कमान उन्हें स्टंप आउट कर दे, तो ऐसे में उन पर पार्टी छोड़ने का लांछन नहीं लगेगा। क्या वो इस दिशा में सोच रहे हैं? और उसके बाद वो अपनी एक नई राजनीतिक दिशा तय करेंगे, एक नई लाइन तय करेंगे और उस लाइन पर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि कई विकल्प sachin Pilot के साथ में हैं, उनके हाथ में हैं, हाथ खुले हैं। नई पार्टी वो बना सकते हैं, इस बात की भी चर्चाएं हो रही हैं। और दूसरा, तीसरे मोर्चे को मजबूती दे सकते हैं, वो तमाम समीकरण हैं। यानी खोने के लिए कुछ नहीं और पाने के लिए बहुत कुछ sachin Pilot के साथ में नजर आ रहा है। लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें, दरअसल एक हिट लिस्ट भी तैयार हो रही है। सूत्रों की माने तो हिट लिस्ट, हम ये क्यों कह रहे हैं, दरअसल कई ऐसे लोग हैं जिन पर किसी ना किसी रूप में कार्रवाई हो सकती है। अब वो कार्रवाई किस तरह होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन मैं आपको जो अभी छन छन कर खबरें सामने आ रही हैं वो थोड़ा बता दूं। हालांकि इन खबरों को मैं अभी पुष्ट नहीं करता अपने इस कार्यक्रम के जरिए, क्योंकि ये खबरें सूत्रों के हवाले से हैं। देखिए, भ्रष्टाचार को लेकर sachin Pilot ने जो एक लाइन खींच दी है, उसमें अब मजबूरी हो गई है कार्रवाई की। अब ये कार्रवाई कैसे हो, तो हिट लिस्ट इस बात की तैयारी हो रही है कि किन किन पर कार्रवाई की जाए। दरअसल चर्चा इस बात को लेकर है कि क्या गहलोत कैबिनेट में किसी तरह का फेरबदल किया जा सकता है और क्या कई लोगों को, कई मंत्रियों को इससे ड्रॉप आउट किया, इससे ड्रॉप किया जा सकता है क्या।
मैं उदाहरण के तौर पर आपको बताना चाहूंगा, मंत्री महेश जोशी जी का नाम चर्चाओं में है और मैं फिर से बता दूं कि ये खबरें अभी सूत्रों के हवाले से आ रही हैं, क्योंकि आप देखिए हाल ही में रामप्रसाद मीणा की आत्महत्या के बाद जो आरोप महेश जोशी साहब पर लगे, उसने गहलोत सरकार की मुश्किलें एक बार फिर बढ़ा दी है। अब इस तरह से भ्रष्टाचार का टैग लेकर मंत्रियों को आगे साथ कैसे ले जाया जाएगा, जबकि खुद पार्टी के ही नेता भ्रष्टाचार पर इतना अग्रेसिव होकर कैंपेन कर रहे हैं, भ्रष्टाचार के खिलाफ इतना एक्टिवली मोर्चा खोले हुए हैं। तो चर्चा यह है कि अगर फेरबदल होता है तो क्या ऐसे मंत्रियों को ड्रॉप आउट किया जाए जिन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, और इसी कार्रवाई के बीच ऐसे लोगों पर भी गाज गिर सकती है जो कहीं ना कहीं आलाकमान को चुनौती देते नजर आए हैं या आलाकमान के निर्देशों के बाद भी जो अपने बयानों से बाज नहीं आए। तो ऐसे कई नाम हैं, कई नाम हैं। चर्चा राजेंद्र गुढ़ा के नाम की भी हो रही है और इस तरह के कई और नाम भी हैं। सवाल यह है कि क्या किसी तरह से या किसी तरह का फेरबदल अब कैबिनेट में किया जाएगा गहलोत कैबिनेट में? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है, क्योंकि भ्रष्टाचार के आरोपों के साथ आगे कैबिनेट को नहीं बढ़ाया जा सकता, ऐसी स्थिति sachin pilot ने खड़ी कर दी है गहलोत सरकार के सामने। अब आला कमान, अब देखिए रंधावा साहब जिन्होंने पायलट साहब के अनशन के बाद बड़े ही एग्रेसिव तरीके से कहा था कि कार्रवाई जरूर होगी, हालांकि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की एंट्री के बाद यह मामला ठंडे बस्ते में जाता दिखा, लेकिन यह मामला ठंडे बस्ते में गया नहीं है। आला कमान भी तमाम नफे नुकसान को देखकर ही कोई फैसला लेने की सोच रहा है, यह खबर आ रही है। अब sachin pilot, जैसा मैंने कहा कि वो ऐसी स्थिति में हैं कि उनके हाथ खाली हैं, पाने के लिए बहुत कुछ है और खोने के लिए कुछ भी नहीं। तो ऐसे में sachin pilot अगर भ्रष्टाचार पर आ, किसी तरह की कोई कार्रवाई कैबिनेट में फेरबदल करके होती है तो क्या sachin pilot उससे संतुष्ट होंगे? ये अपने आप में एक बड़ा सवाल। और क्या इस तरह की कार्रवाई के बाद ये जो दो अलग अलग धुरी या दो अलग अलग लाइन, जिसमें एक लाइन पर sachin pilot और एक लाइन पर मुख्यमंत्री गहलोत, वो लाइन एक हो, होती दिखाई देगी क्या? इन्हीं सवालों के साथ आज इस Inside Story में इतना ही। अगर आपको Inside Story पसंद आई तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए और शेयर करिए। आप कुछ बात इस मुद्दे पर कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, आप कमेंट में अपनी बात जरूर रखें, अपना सवाल जरूर रखें। और राजस्थान से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए TV9 Rajasthan को। नमस्कार।